तो दोस्तों अनअकैडमी की तरफ से NDA के सभी कैंडिडेट्स के लिए सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। वो खबर ये है कि PRICE HIKE ALERT है आप सभी लोगों के लिए। और वो अलर्ट क्या है? Subscription की प्राइस जो है वो इंक्रीज होने वाली है 15% तक। और ये कब से होगी? ये 1 दिसंबर से लागू हो जाएगी। आपको अगर कुछ और जानना है इसके बारे में, क्या होगा कैसे होगा, तो इस कोड को स्कैन कर सकते हो आप और चेक कर सकते हो। तो आप अगर सब्सक्राइब करने वाले हो, Subscription लेने का सोच रहे हो, तो अभी आपके पास बड़ा मौका है, जल्दी से Subscription ले लो। अदरवाइज आपको जो PRICE HIKE होगी उसके अकॉर्डिंग ही 1 दिसंबर के बाद Subscription लेना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर बात करें तो संकल्प NDA 1 2022 के लिए कंप्लीट बैच कोर्स आ गई है, एडुकेटर्स आपकी स्क्रीन पर है और इसकी शुरुआत होगी 24 नवंबर से, चलेगी ये बैच कोर्स 10 अप्रैल तक। दूसरे बैच के कोर्स की बात करें तो कमांडो 2.0, ये NDA की डिटेल्ड बैच कोर्स होगी 2022 के लिए और इसमें भी एडुकेटर्स आपकी स्क्रीन पर है। अगर इसकी स्टार्टिंग डेट की बात की जाए तो ये 24 नवंबर से स्टार्ट हो रही है ये भी। तो इस दोनों बैच कोर्सेज के लिए इनरोल कर सकते हो अगर आप 2022 में NDA क्रैक करना चाहते हो तो। साथ ही साथ नेवी की कंप्लीट बैच कोर्स आ गई है, 17 नवंबर से 15 जनवरी तक ये चलने वाली है। एडुकेटर्स आपकी स्क्रीन पर है, आप इसके लिए भी इनरोल कर सकते हो। अब इनरोल कैसे करना है? सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है, उसके बाद गेट Subscription पे क्लिक करना। अगर आप NDA कैटेगरी में लेना चाहोगे तो NDA कैटेगरी में आपका Subscription का जो प्राइसिंग है वो खुल जाएगा। उसके बाद चेक करना और जो भी आपको लेना है, जितने टाइम के लिए लेना है वो सिलेक्ट करना। उसके बाद यहां पे मेरा कोड डाल देना ABSTUDY10, वो कोड डालोगे तो 10% की discount मिल जाएगी। वो करने के बाद गेट Subscription, प्रोसीड टू पे और ले सकते हो Subscription. सेम वैसे एयरफोर्स, नेवी, कोस्ट गार्ड के लिए भी आप कर सकते हो। तो जाओ, फायदा उठाओ, Subscription लो और तैयारी को बूस्ट करो। Let's crack it. Hello everyone, कैसे हो? आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek। तो Indian Airforce ने AFCAT यानी कि एयरफोर्स कॉमन एडमिशन टेस्ट जो एग्जामिनेशन होता है उसके लिए शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज किया कल, और उसके बाद आज जो है यानी 27 नवंबर को इसके लिए जो फुल नोटिफिकेशन है पूरी डिटेल्स के साथ वो रिलीज कर दी। किसमें? एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में, 27 नवंबर के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में। जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है वो ऐसा है, कुछ देख सकते हो आप, a life with a purpose, a purpose for a life time, ऐसा कुछ लिखा है यहाँ पे। सबसे पहले कोड दिया गया है, उसके बाद ये देख सकते हो आप, जैसा कि ये गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए होता है। नीचे आते हैं, join Indian Air Force to be a cut above, online registration through, यहाँ पे एड्रेस दिया गया और कि आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। एंट्री की बात की जाए तो AFCAT ब्रांचेस दिए गए हैं, एनसीसी स्पेशल एंट्री जो एक होती है उसके लिए भी दिया गया है और इसके लिए ऑनलाइन टेस्ट होगा AFCAT एंट्री के लिए, वो भी बताया गया है। ठीक है, तो ये कुछ तरीके इस तरीके से चीज़ें हैं जो कि।
कल रिलीज़ की गई थी, जो कि मैंने टेलीग्राम पर भी पोस्ट किया था। आज जो भी है वो सब एक इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि क्या है, कैसे है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। लेकिन उससे पहले बोलना चाहता हूँ कि अभी जो एयरमैन के लिए वेट कर रहे हैं लोग, उनके लिए बता दूँ कि अभी जब तक ये क्लियर नहीं हो जाता, यानी कि जो आपकी प्रीवियस दो एंट्रीज रुकी हुई हैं वो क्लियर नहीं हो जाती, सबसे पहले तो वो इनरोलमेंट वाला होगा, उसके बाद ही आपका न्यू नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। लेकिन चलो मे बी फिंगर क्रॉस जल्दी ही कुछ चीज़ें अच्छी हो जाएं और नोटिफिकेशन हमें देखने को मिल जाए एयरमैन के लिए भी, जो स्टार एग्जामिनेशन होता है, ठीक है। अब इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि इसका ये शॉर्ट नोटिफिकेशन और साथ ही साथ जो पूरा डिटेल्ड नोटिफिकेशन होगा दोनों मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा इस वीडियो को पोस्ट करने के बाद, तो आप वहां से जाकर डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब चलते हैं वीडियो पे और एक एक करके सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं कि क्या है और कैसे है। तो ये रहा जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है वो Indian Airforce की तरफ से ये रिलीज़ किया गया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। और ये अगर बात की जाए तो one twenty twenty two N C C special entry है और इसके लिए जो कोर्सेज होंगे वो जनवरी 2023 में स्टार्ट होंगी, ठीक है। अलग अलग ब्रांचेस के लिए है। AFCAT एंट्री में फ्लाइंग के अंदर है ग्राउंड ड्यूटी जो कि टेक्निकल के लिए और ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल के लिए, दोनों है, ठीक है। और उसके बाद बात करें एनसीसी स्पेशल एंट्री में तो इसमें फ्लाइंग के लिए है और जैसा कि आप देख सकते हो ten percent seats out of C D S C vacancies for P C and ten percent seats out of AFCAT vacancies for S S C, इस तरीके से है। तो मैं कुछ चीज़ों के ऊपर बात करता हूँ। अगर बात की जाए कि फ्लाइंग ब्रांच के लिए तो 20 टू 24 इयर्स आपकी एज होनी चाहिए। ग्राउंड ड्यूटी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो 20 टू 26 इयर्स। और अगर बात की जाए कि डेट ऑफ बर्थ कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए तो डेट ऑफ बर्थ आपकी होनी चाहिए 1 जनवरी 2023 से लेकर जो आपका जन्म है वो होना चाहिए 1 जनवरी 2023 को, एज ऑन यहाँ पे लिखा गया से लेकर नहीं, 1 जनवरी 2023 को आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो होनी चाहिए 20 से 24। और जो डेट ऑफ बर्थ का क्रिटेरिया है वो है 2 जनवरी 1999 से लेकर 1 जनवरी 2003 के बीच में, ठीक है। और साथ ही साथ अगर बात की जाए कि ग्राउंड ड्यूटी के लिए तो उसके लिए भी सेम वही 1 जनवरी से ही लिया जाएगा आपका डेट ऑफ बर्थ काउंट किया जाएगा 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 1 जनवरी 2003 के बीच में। तो इस तरीके से है। बाकी सारी चीज़ें वैसे ही हैं जैसे कि नॉर्मली जो आपको पता ही है, अप्लाई करना है आपको इसके लिए। और आगे स्पोर्ट्स, एडवेंचर, इंश्योरेंस ये सब जो होता है वो सब यहाँ पे लिखा गया है। मैरिटल स्टेटस आपका जो है वो आपका candidates below 25 years of age must be unmarried at the time of commencement of the course. Widows, widowers and divorcees with or without encumbrances below 25 years of age are also not eligible. तो अगर आपकी 25 साल से कम उम्र में शादी हो चुकी है, आप डिवोर्सी हो या आ, कोई विडो है या विडो विडोवर्स हैं, वो सब उन सभी के लिए भी यही है कि नहीं आप एलिजिबल नहीं होंगे। और अगर आपकी शादी होगी तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो इस तरीके से चीज़ें हैं।
ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन रहा पूरा जिंदा नोटिफिकेशन। बाकी अगर आपके दिमाग में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप पूछ सकते हो मुझसे, वैसा कुछ कंफ्यूज करने वाला ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। ठीक है, तो अप्लाई करो अगर आप एलिजिबल हो तो। और बाकी सारी डिटेल्स फिर से मैं बताता हूँ आगे जब अप्लाई करने से एक दिन पहले और क्या-क्या आपको करना है और कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं। अभी के लिए मुझे यहीं शेयर करना था आप लोगों से। होप कि आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। जाकर डाउनलोड कर सकते हो कहाँ पे, Telegram Channel पे इसको, और Telegram Group में भी ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है सबका, जाओ ज्वाइन करो। Unacademy पे क्लासेस भी होती हैं, वो भी ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में Unacademy Profile का लिंक है सबसे ऊपर, उसके थ्रू जाकर ज्वाइन कर सकते हो। और free live class देखोगे पहली बार तो ABSTUDY10 कोड जरूर यूज़ करना। अभी के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखो। Thank you so much everyone.